आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर आ रही है दोस्तों कि 21 साल की एक क्लाइमेट एक्टिविस्ट को अरेस्ट कर लिया गया है greta Thunberg की टूल किट को शेयर करने के लिए। तो क्या खबर है, इसको बहुत सारे मीडिया ने कवर किया है, सा, सारे ही मेन स्ट्रीम मीडिया ने इसको कवर किया है। हम इस लेक्चर में जानेंगे। UPSC के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, आप StudyIQ का ऐप डाउनलोड करें और अब हमने Test Series भी लॉन्च कर दी है तो आपको बहुत, बहुत फायदा होगा। इंस्टा पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, जब आप कमेंट करते हैं बड़ा मजा आता है मेरी पिक्स पे, तो ऐसे ही कमेंट करते रहिए, फॉलो करते रहिए और सवाल पूछते रहिए। अभी 8-10 दिन से मैं कोई सवाल के जवाब नहीं दे रहा हूं, अब दूंगा मैं, बहुत जल्द दूंगा। तो दिल्ली कोर्ट ने 21 साल की क्लाइमेट एक्टिविस्ट को 5 दिन की पुलिस कस्टडी में भेज दिया है। आपको पता ही है कि Greta Thunberg ने पहले टूल किट को शेयर किया, फिर डिलीट किया, फिर अपडेटेड लिंक दिया। पहले वाले में डिजिटल स्ट्राइक था, पुलिस ने बोला कि इसमें खालिस्तानी इन्वॉल्व हैं और ये अंतर्राष्ट्रीय साजिश है वगैरह वगैरह। Greta Thunberg के ऊपर एफआईआर भी दर्ज हुई। तो टूल किट कंट्रोवर्सी ने बहुत तूल पकड़ा और इस पे सेपरेट लेक्चर भी आप देखिएगा। तो यहां पे जो भी इस टूल किट को शेयर कर रहा है उसको, उसके ऊपर पुलिस जो है वो नकेल कस रही है। तो इस एक्टिविस्ट ने 21 साल की, इसका नाम है Disha Ravi, इसने जब टूल किट शेयर किया 2 लाइन एडिट करके, तो पुलिस ने इसको अरेस्ट किया। साइबर सेल टीम आई, बंगलुरु में रहती है ये, संडे को, सैटरडे को आई और उसके बाद इसको कोर्ट ले गई। अब कोर्ट में पुलिस ने 7 दिन की कस्टडी मांगी। पुलिस ने बोला कि हम इसलिए इनकी कस्टडी मांग रहे हैं क्योंकि हमको लगता है बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेसी हो रही है सरकार के खिलाफ, भारत के खिलाफ, और जो खालिस्तानी मूवमेंट चल रहा है बाहर से, अब तो भारत में उसका कोई अस्तित्व नहीं बचा, जो भी बाहर से थोड़ा बहुत है वो इस मूवमेंट को मतलब चलाने की कोशिश कर रहे हैं इस टूल किट के द्वारा। इस टूल किट में इन खालिस्तानियों का हाथ है, इसीलिए हम चाहते हैं कि हम Disha Ravi को अरेस्ट करें और देखें कि इसमें कौन-कौन लोग इन्वॉल्व है, ये कितनी बड़ी साजिश है। कोर्ट रूम में जब हियरिंग चल रही थी तो Disha Ravi रोने लगी। उन्होंने बोला कि मैंने सिर्फ 2 लाइन को एडिट किया था, मैं सिर्फ farmer protest को सपोर्ट कर रही थी, बस और कुछ नहीं। मजिस्ट्रेट देव सरोहा ने Delhi Police को 5 दिन की पुलिस कस्टडी दे दी है। मतलब Delhi Police अब 5 दिन Disha Ravi से पूछताछ करेगी। अब इन्होंने यह भी इंफॉर्म किया है कोर्ट को, देखिए टूल किट आपको पता ही ना कि इसमें अभी मैंने आपको बताया वैसे कि Greta Thunberg ने इस टूल किट को सबसे पहले शेयर किया था, आपको करना कैसे है, मूवमेंट को कैसे आगे बढ़ाना है, लेकिन इसमें डिजिटल स्ट्राइक का भी इसमें हवाला था कि हम डिजिटल स्ट्राइक करेंगे। उसके बाद इस, इसको डिलीट किया गया Greta Thunberg ने, फिर अपडेटेड लिंक दिया। तो यहां पे पुलिस का, सरकार का यह कहना है कि इसमें खालिस्तानी इन्वॉल्व है और ये देश के खिलाफ एक साजिश है।
अब इसमें information about petitions, detail about protest and mass movement की जानकारी है, ठीक है। तो इसीलिए पुलिस जो है वो बहुत ज्यादा चौकन्नी है। इससे पहले भी दिल-, Delhi Police ने गूगल और कुछ सोशल मीडिया जायंट से बोला था कि आप हमको इंफॉर्मेशन दे दो ईमेल आईडीज की, यूआरएल्स की और सोशल मीडिया अकाउंट्स की। देखो ये जो टूल किट धड़ाधड़ शेयर हो रही है Greta Thunberg की, तो ये किसी ना किसी आईडी से कर रहे होंगे, यूआरएल होगा या ईमेल आईडी होगी, तो वही Delhi Police ने मांगी है ताकि जो शेयर कर रहे हैं हम उनसे पूछताछ कर सके और हम ये देखें कि कितनी बड़ी साजिश है ये इंटरनेशनली, अंतरराष्ट्रीय जो साजिश है, पुलिस का कहना है ये कितनी बड़ी है, इसमें कौन-कौन लोग इन्वॉल्व हैं। क्योंकि साइबर सेल ने एफआईआर जो है pro Khalistan creators of the toolkit for waging a social, cultural and economic war against the government of India. Social, cultural और इकोनॉमिक वॉर यानी कि सरकार को हिलाने की साजिश है खालिस्तानियों की, हम तो उसकी जांच कर रहे हैं, ये पुलिस ने साफ-साफ बोल दिया है। केस जो है वो बहुत सारी आईपीसी की धाराएं लगाई हैं, क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी, सेडिशन, बाकी अदर सेक्शंस, और टूल किट जो है वो एक तरीके से सरकार के खिलाफ डिसअफेक्शन, अ, फैलाने की साजिश है ताकि लोग जो है वो गुमराह हों और जो पीस है, जो हार्मनी है वो बिगड़े और लोग जो है वो सड़कों पे आए, प्रोटेस्ट करें, ये पुलिस ने बोला है। अब ये तो बात हुई पुलिस की। देश भर में हर एक दल इस अरेस्ट को कंडेम कर रहा है और Disha Ravi के सपोर्ट में आ गया है हर कोई। मैं आपको कुछ ट्वीट्स दिखाता हूं। जयराम रमेश ने बोला है, यहां पे कांग्रेस हो, समाजवादी पार्टी हो, संयुक्त किसान मोर्चा दल हो, हर कोई एक स्वर में यह बोल रहा है कि ये जो सरकार कर रही है, बेगुनाहों को पकड़ पकड़ के जेल में डाल रही है और बिना बात के कुछ भी आप बोल दो इनके खिलाफ तो उठा के जेल में डाल देगी, सरासर गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो यहां पे जयराम रमेश ने बोला है कि completely outrageous, this is unwarranted harassment and intimidation. बहुत लोगों ने दोस्तों, पी चिदम्बरम ने यहां पे ट्वीट किया है कि आई स्ट्रांगली कंडेम्ड, मैं Disha Ravi के अरेस्ट को स्ट्रांगली कंडेम करता हूं और सारे स्टूडेंट्स यूथ से यह अपील करता हूं कि इस अथॉरिटेरियन रिजीम के खिलाफ अपनी आवाज बुलंद करें। प्रियंका चतुर्वेदी भी ये बोल रही है कि बहुत सा-, बहुत सीरियस चार्जेस जो हैं वो 21 साल के इस Disha Ravi पे लगाए गए हैं और ये बिल्कुल भी सही नहीं है। सीताराम येचुरी हो गए, आनंद शर्मा हो गए, शशि थरूर ने बोला है कि Disha Ravi का जो अरेस्ट है ये लेटेस्ट एस्केलेशन है जो भारत फ्री एक्सप्रेशन पे क्रैकडाउन कर रहा है। कोई भी अगर कुछ भी बोल रहा है, फ्रीडम ऑफ स्पीच को पूरी तरीके से यहां पे दबाया जा रहा है। फिर उसके बाद, अ, हम ये देखते हैं कि ये इधर, अ, समाजवादी पार्टी होगी, उन्होंने ट्वीट किया है और बहुत सारे। उसके बाद देखिए मेरे पास वैसे ट्वीट की बहुत लंबी लिस्ट है, अब ये सब तो हम नहीं पढ़ेंगे, लेकिन इसमें यहां पे संयुक्त किसान मोर्चा दल एक तरीके से उन्होंने भी इसके खिलाफ आवाज उठाई है, है ना। जो किसान दल है वो भी बोल रहे हैं कि आप तुरंत इनको रिलीज करो। उन्होंने सिर्फ शेयर किया है, सिर्फ शेयर किया, तो आप उसके बेसिस पे कैसे आप अरेस्ट कर सकते हो। स्टूडेंट्स ने इसके खिलाफ प्रदर्शन किया, कुछ स्टूडेंट्स ने तो अपनी क्लास स्किप करके इसके खिलाफ प्रदर्शन किया। लगभग लगभग दोस्तों सारे दल जो हैं वो इस गिरफ्तारी का विरोध कर रहे हैं। यहां पे environment coalition for environment justice ने भी इसका खिला, इसके खिलाफ जो है वो प्रदर्शन किया बंगलुरु में और बोला है कि सरासर गलत है। और बहुत सारे स्टूडेंट्स, एक्टिविस्ट, अठहत्तर एक्टिविस्ट ने तो बाकायदा पिटीशन साइन की है कि ये गलत हो रहा है, है ना। टूल किट में बस बेसिक जानकारी थी और लेकिन अब उसको कोई भी शेयर कर रहा है तो पुलिस जो है वो क्रैकडाउन कर रही है। और Delhi Police यही कह रही है कि ये तो एडिटर हैं, टूल किट की ये मेन एडिटर हैं, greta Thunberg के साथ इन्होंने टूल किट बनाई है, इन्होंने बाकायदा एक व्हाट्सएप ग्रुप क्रिएट किया है। मैं आपको बता देता हूं कि Delhi Police ने एक्चुअली क्या क्या उनके स्टेटमेंट्स हैं। Delhi Police ये बोल रही, Delhi Police ये बोल रही है कि यही एक है जिन्होंने टूल किट डॉग को greta Thunberg के साथ शेयर किया था और उसके बाद greta Thunberg को यह बोला था कि आप टूल किट हटा लो। और इनके साथ जो है वो बहुत सारे एक्टिविस्ट और पॉलिटिशियंस और जर्नलिस्ट सब शामिल हैं, ठीक है। तो Delhi Police का ये कहना है, मैंने आपको दोनों पक्ष बता दिए, Delhi Police क्या कह रही है और इधर बाकियों का क्या कहना है कि आप शेयर, बस शेयर किया तो उठा के आपको जेल में डाल दिया। फिलहाल चार फरवरी को Delhi Police की साइबर सेल ने एफआईआर रजिस्टर की थी। कौन कौन सी धाराएं लगाई गई हैं? 124 ए सेक्शन 124 ए सेडिशन, देशद्रोह, एक सौ तिरपन की provocation with intent to cause riot, की जबरदस्ती दंगा कराने के लिए प्रोवोक करना किसी को, 153 A promoting enmity between different groups, groups के बीच में दुश्मनी फैलाना, और एक सौ बी, one twenty B criminal conspiracy. तो ये धाराएं लगाई गई हैं। फिलहाल इनको दोस्तों पांच दिन की पुलिस कस्टडी में भेज दिया गया। ये खबर दी, जो मीडिया में छपा वो मैंने सब आपको बता दिया। अब देखेंगे आगे क्या होता है, जैसा भी होगा मैं आपको बताता रहूंगा। लेकिन एक बात तो तय है, Disha Ravi के सपोर्ट में बहुत सारे एक्टिविस्ट, इनफैक्ट सारे एक्टिविस्ट, एनवायरमेंटलिस्ट, जर्नलिस्ट, पॉलिटिशियंस, बहुत सारे, majority of them are supporting Disha Ravi. तो अभी देखते हैं कि ये कैसे जाएगा, कैसे इन्वेस्टिगेशन होगी, क्या होता है। और अगर Disha Ravi की बात करें तो अभी ये माउंट कैरमल से ग्रेजुएट हुई हैं और ये एक ऑर्गेनाइजेशन चलाती है Fridays for Future, Fridays for Future नाम से। उसमें ये क्लाइमेट चेंज के बारे में बात करती हैं। कोर्ट में इन्होंने बोला कि ये रोने लगी और इन्होंने बोला कि देखिए मैं तो सिर्फ फार्मर्स को सपोर्ट कर रही थी, फार्मर्स हमको खाना देते हैं और हम उनका ही दिया हुआ खाते हैं। अब उनको इस हालत में देखना मुझे बुरा लगा तो मैंने इसीलिए इसको शेयर कर दिया। लेकिन पुलिस का कहना है, पुलिस ने इनके लैपटॉप फोन को सीज कर लिया है। पुलिस का कहना है कि ये की कॉन्स्पिरेटर है और सबूत मिले हैं कि इन्होंने एडिटिंग की है, है ना। तो अब देखेंगे, जैसा कि मैंने बताया कि इन्वेस्टिगेशन आगे होगी, अब इसमें ज्यादा ही हम क्या कमेंट करें। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, 13,100 सब्सक्राइबर, आप इसी को ज्वाइन करिएगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। देश सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ। भैया फिर से बता रहा हूं, ये जो मीडिया में है ना, जो खबर छपी है, हमारा काम है आपको बताना, सच्चाई बताना, ठीक है। जो जो है वो मैंने आपको बता दिया। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। देश सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।